Hello friends, welcome to smashing cuisines. आज हम एक पनीर की recipe बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनेगी, लेकिन recipe बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इस recipe को बनाने के लिए कि हम पनीर को मैरिनेट कर लेंगे। मैरिनेशन के लिए मैंने एक टेबलस्पून धनिया और एक टेबलस्पून मिर्च को एक बोल में निकाल दिया है और यहाँ पर मैं तीन टेबलस्पून दही ले रही हूँ। साथ ही आप नमक भी डाल दें स्वाद के अकॉर्डिंग। यहाँ आधा चम्मच मैंने नमक लिया है और आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। 250 ग्राम मैंने क्यूब्स में कट करके पनीर ले लिया है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक कोटिंग बन जाएगी। अब हाफ एन आवर, आधे घंटे के लिए आपको पनीर को साइड में रख देना है। अब हम एक ड्राई मसाला बना के तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने दो टेबलस्पून धनिया, एक टीस्पून ज़ीरा, चार लौंग, तीन हरी वाली जो छोटी इलायची होती हैं वो, और 10 से 12 मैंने दाने ले लिए हैं काली मिर्च के, दो बड़ी इलायची, एक इंच मैंने ले लिया है दालचीनी का। सबको ड्राई रोस्ट करके इसका एकदम फाइन पाउडर मैंने तैयार कर लिया है। तो ड्राई रोस्ट करके फाइन पाउडर बना के साइड में रख दें। और दो मैंने यहाँ पर टमाटर बॉईल करके प्योरे कर लिए, इसको भी अब हम साइड में रख देंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर बारह भीगे हुए बादाम ले लिए हैं और उनका भी पेस्ट बना लिया है। मैंने चार मीडियम साइज़ की प्याज जो हैं उसको स्लाइस करके ले लिया है और अब हम जो प्याज हैं उनको फ्राई कर लेंगे। तो गोल्डन होने तक मैंने प्याज को भी फ्राई कर लिया है और थोड़ा सा पानी डालकर इसका भी पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया। तो यहाँ पर हमारे जो सारे एलिमेंट्स हैं gravy बनाने के लिए वो तैयार हैं। अब मैंने दो चम्मच तेल लिया है एक पैन में, एक तेज पत्ता और साथ ही जो मैंने प्याज की gravy बनाई थी, प्याज की प्योरी बनाई थी, उसको भी gravy में ऐड कर दिया है। और साथ ही मैंने सारे ड्राइड मिक्स का जो पाउडर तैयार किया था वो भी ऐड कर दिया है। थोड़ी देर हम मसाले को भुनने देंगे। उसके बाद टमाटर की जो प्योरे हमने बना के तैयार की थी वो भी मैं ऐड कर दूंगी इसमें। तो बादाम का जो पेस्ट है वो भी ऐड कर दिया है। सारे एलिमेंट्स हमने अपने पैन के अंदर ऐड कर दिए हैं। अब ये देखिए बहुत ही जल्दी जो हमारा gravy का मसाला है वो पक जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी इसमें सारे ही पके हुए एलिमेंट्स हमने ऐड किए हैं। जैसे कि प्याज है, हमने पहले ही उसको फ्राई कर लिया था, तो इसलिए हमारी जो gravy है उसने बहुत जल्दी तेल छोड़ दिया। तो जब हमारी gravy में तेल छोड़ दे उसके बाद पनीर आपको इसमें ऐड कर देना है। जो हमने मैरिनेट करने के लिए पनीर रखा था अब आपको उसमें वो ऐड कर देना है। साथ ही आप ऐड कर दें इसमें नमक स्वाद के अनुसार।
हम इसमें आधा कप पानी भी ऐड कर देंगे।
और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर भी। एक बॉईल आने दें। जब थोड़ा सा बॉईल आ जाए gravy में तो आप फ्लेम को ऑफ कर दें और बस आपकी पनीर मुसल्लम बन के है रेडी, बिल्कुल तैयार। नान, चपाती, राइस, रोटी के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत ही लाजवाब ये recipe बनती है, तो ज़रूर ट्राई करें। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और वीडियो को लाइक कमेंट भी करें।